हेलो फ्रेंड्स पलवीज किचिन में आपका स्वागत है दोस्तो आज हम बनाएंगे इमली की मीठी चटनी ये चटनी हम अकसर हमारी चाट रसीपीज में इस्तिमाल करते हैं ये चटनी टेस्ट में थोड़ी सी मीठी, थोड़ी सी खटी और चटपटी होती है और इसे बनाना बहुत ही आसान है तो चलिए रसीपी की शुरुआत करते हैं इमले की चट्टी बनाने के लिए हमें चाहिए एक कटोरी इमली आधा कटोरी गुड एक चौठाई कटोरी किस्मस एक चोथाई कटोरी छुआ रे जिने हमें लंबा लंबा काट लेना है एक छोड़ा चमच लाल मिर्च पाउडर एक छोड़ा चमच जीदा पाउडर आधा छोड़ा चमच गरम मसाला पाउडर और नमक स्वादा अनुसार अब सबसे पहले हम इमली को भीगो के रखेंगे करीबन चार घंटे के लिए ताकि इमली अच्छी मुलायम हो जाए और हम इमली का पल्प आसानी से निकाल सके इसी तरीके से छुआरो को भी भीगो के रख देंगे ताकि वो भी थोड़े मुलायम हो जाए हमारी इमली को भीगे हुए चार घंटे हो गए है अब हम इसे गरम करने गैस पर रख देंगे हमें इसे ज़ादा गरम नहीं करना है दोस्तो बस पानी गरम होने तक ही हमें इसे गरम करना है ताकि इमली का पल्प आसानी से निकल जाए तो ये पानी गरम हो गया है और अब हम इमली का पल्प निकालेंगे इसके लिए इस तरीके से चलने लेंगे इसमें इमली और उसका पानी दोनों डालेंगे और चम्मच की मदद से इस तरीके से प्रेस करते हुए इमली का पल्प निकाल लेंगे तो इमली का हमने पूदा पल्प अब निकाल दिया है इसे थोड़ी देर साइड में रख देते हैं और ये चुवारे जो हमने भिगोए थे उसका भी पानी हम निकाल देते हैं और ये भी काफी सॉफ्ट हो गए हैं तो हम अब इसे छोटे छोटे पीसे में कट कर लेते हैं चुवारे कटके तयार हो गए हैं दूसरी और इमली का पल्प जो हमने निकाला था उसमें अब हम गुर डाल देंगे एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और अब गैस पे बॉइल करने रख देंगे बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे गुर अब अच्छे से इमली के पल्प के साथ मिक्स हो गया है तो अब हम इसमें किसमिस डाल देते हैं साथी में छुवारे भी डाल देते हैं थोड़ा उबाल इसमें आ गया है तो अब हम इसमें नमक डालेंगे इसके बाद लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर इसे बीच बीच में हम चलाते रहेंगे जिससे की गाड़ा इमली का जो पल्प है वो बरतन के तले पे ना बैठे नई तो वो नीचे से जलने लगेगा और हमारी इमली की चटनी में भी जला हुआ सा स्वाद आएगा अभी आप देख सकते हैं कि हमारा मिश्रन बहुत पतला है इस मिश्रन को तब तक उबनने देना है जब तक कि हमारा मिश्रन गाड़ा होकर एक चौथाई न बच जाए यहां हमें इस बात का ध्यान रखना है कि चटनी हमें बहुत ज़्यादा गाड़ी भी नहीं करनी है क्योंकि थंड़ी हो जाने पर वो अल्रेड़ी गाड़ी हो जाएगी इमलिय की चटनी हमारी बनकर तयार है तो गैस की फ्लेम आफ कर देते हैं इस चटनी के थंड़ा हो जाने पर आप इसे किसी भी एरटाइट कंटेनर में भर कर फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं इस चटनी की शेल्फ लाइफ काफी लंबी होती है आप इसे करीबन देड़ से दो महीने तक फ्रिज में रख कर आपकी किसी भी चार्ट रेसीपी में इस्तिमाल कर सकते हैं तो ये इमली की चटनी आप भी बनाईए और मुझे कमेंट करके बताईए कि आपको ये रेसीपी कैसी लगी मेरे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें और मैं मिलूंगी नेक्स रेसीपी के साथ तब तक के लिए बाबाए